नमस्कार वन इंडिया में आप सभी का सुवावे थे मैं हूँ मोयक खान दुनिया के महन बल्लेबाजों में से एक सचिन तेंदुलकर के बेटे अर्जुन तेंदुलकर भी अपने पिता की तरह किर्केट में काफ़ी दिल्चस्पी रखते हैं और सचिन की बल्लेबाजी आज भी लोग देखना पसंद करते हैं लेकिन सचिन तेंदुलकर अपने बेटे अर्जुन तेंदुलकर के मैच देखने नहीं जाते हैं अरजुन इस समय बुंबई की रंजी टोफी टीम का हिस्सा है भारत के महान बल्लेबाद सचिन तेंदुलकर ने अपने बेटे अरजुन तेंदुलकर को लेकर बात की और कहा कि वो अपने बेटे का मैच देखने नहीं जाते तेंदुलकर ने कहा कि वे चाते हैं कि उनके बेटे को इस गेम से प्यार करने की आजादी मिले उन्हें हाली में IPL 2022 मेगा उक्षन में बुंबा इंडियन्स की टीम ने खरीदा है सचिन लंबे समय से बुंबा इंडियन्स की टीम के साथ जुड़े हुए हैं पहले वो एक खिलाडी के तोर पर खेला करते थे फिर एक मेंटोर के तोर पर सचिन ने कहा वे चाते हैं अर्जुन तेंदुलकर खेल से प्यार करें और अपना फोकस पूरा खेल पर ही रखें सचिन ने कहा माता पिता जब अपने बच्चों को खेलता हुआ देखते हैं तो उन पर दवाव आ जाता है इसलिए मैं अर्जुन के मेच देखने नहीं जाता क्योंकि मैं चाता हूँ उसके पास वो आजादी हो वे खेल से प्यार कर सके वो क्या करना चाता है इस पर फोकस कर सके इसलिए मैं उसे खेलता देखना नहीं चाता इसके अलावा सचिन तेंदुलकर ने यह भी कहा कि अगर वे कभी भी अपने बेटे का मुकाबला देखने जाएंगे तो वे छुप कर देखेंगे जिससे अरजुन को पता नहीं चले कि सचिन तेंदुलकर इस्टेडम में मौजूथ है सचिन तेंदुलकर ने कहा उन्हें अपने खेल पर ध्यान देना होगा मुझे पसंद नहीं था कि कोई मुझे देखने आए अगर मैं जाऊंगा तो छिप कर मेच देखूंगा उससे पता नहीं चलेगा कि मैं वहाँ हूँ ना किसी और को ना ही अरजुन तेंदुलकर को ना ही कोच को किसी को भी नहीं अरजुन तेंदुलकर ने हाला कि अभी तक अपना फर्स्ट क्लास और लिस्ट ए डेब्यू नहीं किया है वे बुंबई की टीम के अंडर 14, 16 और 19 टीम का हिस्सा रह चुके हैं उन्हें अभी तक बुंबई इंडियन्स की टीम ने भी डेब्यू नहीं कराया है ऐसे में हर एक की निगाहें अरजुन तेंदुलकर पर बनी रहती है इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट के लिए आप बने रहें वन इंडिया के साथ